ओके नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका और एक 10 mark sure short confirm question के ऊपर। और आज का कॉन्सेप्ट है बॉन्ड इम्यूनाइजेशन। सो ये भी एक कॉन्सेप्ट है और इसी में एक और आईसीएआई के मॉड्यूल का एक क्वेश्चन है, वो भी अपने को आज सॉल्व करना है। सो गाइस, बॉन्ड इम्यूनाइजेशन कहीं ना कहीं अपन लोग इग्नोर कर देते हैं। So that is the reason I am taking this session to ensure that we do not leave it in option और एकदम बराबर से करके जाए। वैसे आपको बता दूं कि ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूं। आपको कोई और स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट चाहिए तो the comment box is open for you. Paper 2 and paper 6 IBS के लिए these lectures are going to be very useful. So definitely you have to stay subscribed and bell icon click कर लेना so that you get notified. और ऐसे कोई भी लेक्चर्स आते जाएंगे ना कि you know AFM के जैसे मैंने टॉप 60 क्वेश्चंस निकाले हैं, AFM का पूरा थ्योरी मैंने करवाया हुआ है, सो ये सब आप लोगों को मिलते जाएगा and will really be beneficial to you. So stay subscribe to like it so that और भी आपको ऐसे ही कनेक्टेड वीडियोस मिलते जाए। तो चलो आओ स्टार्ट करते हैं बॉन्ड इम्यूनाइजेशन के ऊपर। ऑब्वियसली मेरे को वीडियो को शॉर्ट रखना है तो मैं सीधा टू the point आप लोगों को पढ़ाऊंगा and let's try and understand what it is. अब आज मैं जो भी आप लोगों को ये सब पढ़ा रहा हूं उसके नोट्स आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल पे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर आपको कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम चैनल दिखेगा, वो ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने का और एक बहुत बड़ा फायदा है एंड that is that उससे हम लोग ने बहुत सारे एमसीक्यूज डाले। हर एक चैप्टर के you will find more than 30 to 40 MCQs in a gaming format. मतलब every day 10 MCQ of a particular chapter, वो आप लोग ने एमसीक्यू दिया, उसके बाद में नेक्स्ट चैप्टर एमसीक्यू। सो उस हिसाब से आपका एमसीक्यू के ऊपर ग्रिप भी रहेगा, कॉन्सेप्ट के ऊपर भी ग्रिप रहेगा and obviously all of this cumulatively will help you in the examinations and that's what all of us want, right? So notes के लिए टेलीग्राम चैनल है आप लोगों के पास एंड और डिटेल में अच्छी तरह से समझना है तो this is the magic book should have for your 1.5 days quick revision, ठीक है ना। और अगर आपका कॉन्सेप्ट बहुत वीक है AFM में वीक है और आपको चाहिए कि बहुत अच्छी तरह से मार्क्स आ जाए, then I will suggest my 100 hour MC, uh, master class batch. Best हो जाएगा आपका काम, सेट हो जाएगा वो मास्टर क्लास बैच से। Short but complete coverage, concept plus sums, हर एक मॉड्यूल का सम सॉल्व किया है उस बैच में, उससे ज्यादा ही। चलो स्टार्ट करते हैं on that note with bond immunisation. So bond immunisation का मतलब क्या होता है? टू the point बोलूं तो जो बॉन्ड का ड्यूरेशन है और उस ड्यूरेशन को मैच करने के लिए मेरे को क्या वेट रखना चाहिए मेरे बॉन्ड के पोर्टफोलियो का, उसको बोलते हैं बॉन्ड इम्यूनाइजेशन। मैं एक एग्जांपल देता हूं। समझो आज से 6 साल बाद, समझो आप लोग सब लोग अभी आर्टिकलशिप कर रहे हो, ठीक है, आर्टिकलशिप करोगे, फिर बाद में CA, CMA, CS ये सब प्रोफेशनल एग्जामिनेशंस दोगे, उसके बाद तीन चार साल जॉब करोगे, थोड़ा कैपिटल जमा कर लोगे और फिर बाद में जाके शादी करोगे। तो कहना इसे आज से छह साल बाद तुम्हारी शादी होगी। अब अगर यहाँ से आज से छह साल बाद तुम्हारी शादी होने वाली है, देन इन दैट केस आपको भी पता है शादी के लिए कितना खर्चा लगता है, तो आप प्लानिंग करना चालू करोगे क्या कि यार मेरे को छह साल बाद दस लाख रुपए की जरूरत पड़ेगी। एक एग्जाम्पल, मेरे को छह साल बाद दस लाख रुपए की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, डन। तो ये आपका टारगेट आपको पता चल गया, मेरे को दस लाख रुपए चाहिए, कब? छह साल बाद। तो ये आपको ड्यूरेशन पता चल गया, क्या? छह साल। अमाउंट पता चल गया कितना? दस लाख। अब आपके पास तीन ऑप्शन है, एक है बॉन्ड ए, दूसरा है बॉन्ड बी, तीसरा है बॉन्ड सी। थोड़ा आप सोच रहे हो बॉन्ड ए में डालू, थोड़ा बॉन्ड बी में डालू, थोड़ा बॉन्ड सी में डालू। अब ये थोड़ा कितना, बॉन्ड ए में फिफ्टी परसेंट, बॉन्ड बी में ट्वेंटी परसेंट, बॉन्ड सी में थर्टी परसेंट, ऐसे रैंडमली डाल दूँ? नहीं, आपको इतना वेट्स में डालना है बॉन्ड ए, बी और सी में, सच that दस लाख रुपए छह साल के बाद आपको आपके पास मिल जाए। And that is what bond immunisation will tell you. भाई अपने को पता है छह साल बाद दस लाख का आउटफ्लो चाहिए, ये तो अपने को पता है। अब बॉन्ड इम्यूनाइजेशन क्या बताएगा, कौन से बॉन्ड में कितना परसेंटेज डालना चाहिए, मतलब जब बॉन्ड का पोर्टफोलियो बनेगा उस पोर्टफोलियो में क्या वेट्स होना चाहिए आपके पर्टिकुलर बॉन्ड्स का, is the job of bond immunisation. Balancing the bond portfolio weights, ये देखो वेट्स के ऊपर तवज्जो है, ball balancing the bond portfolio weights in such a way that the desired duration, अपना डिजायर्ड ड्यूरेशन कहना इसे, uh, सिक्स इयर्स का है, that the desired duration as required by the client is achieved. आप मेरे क्लाइंट, आप बोलते हैं छह साल बाद शादी है, दस लाख रुपए चाहिए, तो मैं आपका क्या पोर्टफोलियो वेट बनाऊँगा बॉन्ड का, बॉन्ड इम्यूनाइजेशन बताएगा अभी। In simple words, bond portfolio का क्या वेट रखना चाहिए such that desired duration is achieved, ये है इसका बेस कॉन्सेप्ट। अब अपन लोग जब इसका एक सम सॉल्व करेंगे we will be very very clear. आओ देखते हैं, चलो आओ। तो ये रहा एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए स्पेशली मेड, ठीक है। अ, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बॉन्ड इम्यूनाइजेशन से रिलेटेड, इससे हाई लेवल क्वेश्चन इंस्टीट्यूट के पास है ही नहीं और वो पूछ भी नहीं सकता। और वैसे ये भी मैं बता दूँ इंस्टीट्यूट का ही क्वेश्चन है, ठीक है। So let's start and try and understand this. बहुत मजा आएगा आपको ये क्वेश्चन करने में एंड बॉन्ड इम्यूनाइजेशन के सारे कॉन्सेप्ट्स आपके खुल जाएँगे। आइए, अगर आपके पास ये क्वेश्चन नहीं है तो वीडियो को पॉज करके फोटो ले लो तो आपके पास आ जाएगा, या फिर टेलीग्राम से जो मेरे नोट्स है वहाँ से भी अगर आप लोग ने ये डाउनलोड कर लिया तो फिर भी आपका काम हो जाएगा। The following data is available for three bonds A, B and C. These bonds are used by a bond portfolio manager to fund an outflow scheduled in six years.
आपकी शादी है छह साल बाद, तो आपको कुछ आउटफ्लो चाहिए छह साल बाद, समझे? Current yield is 9%. All bonds have a face value of 100. Each will be redeemed at par. Interest is payable annually. Bond A है, बॉन्ड बी है, बॉन्ड सी है, तीनों का मैच्योरिटी और कूपन रेट दिया हुआ है। Calculate the duration of each bond. अब ऑब्वियसली अपना फोकस यहाँ पे ड्यूरेशन कैलकुलेट करना नहीं है, वो अपन लोग ने अलग से लेक्चर में ड्यूरेशन, वोलेटिलिटी, कॉन्वेक्सिटी अलग से कैलकुलेट कर लिया है। अपना काम है BOND IMMUNISATION जो सेकंड पार्ट से स्टार्ट हो रहा है। सो, मैं ड्यूरेशन ऑफ ईच बॉन्ड यहाँ से डायरेक्टली पिकअप कर लूँगा। तो मेरे पास ए का ड्यूरेशन आ गया है, बी का ड्यूरेशन आ गया है, सी का ड्यूरेशन आ गया है। मैं फटाफट अभी आप लोगों के साथ जो वीडियो बना रहा हूँ उसमें ये चीज लिख लेता हूँ, ठीक है। सो यहाँ पे अपने पास तीनों चीजें आ गई है। क्या है वो तीनों चीजें गाइस? बॉन्ड ए का ड्यूरेशन, बी का ड्यूरेशन, सी का ड्यूरेशन। देखो मैंने सबसे पहले आप लोगों को बताया BOND IMMUNISATION में अपना फोकस किसके ऊपर रहता है, तो पहले मैं ये लिख देता हूँ यहाँ पे। तो पहले मैंने यहाँ पे ये चीज लिख दी। अब इमीडिएटली अपन लोग आ रहे हैं क्वेश्चन 48 के ऊपर, and let me tell you question number 48 का मैंने क्वेश्चन 48 मतलब मेरे उसमें वो तुम लोग के लिए तो कोई भी रैंडम क्वेश्चन है जिसके पास ऑप्टिमाइज्ड है उसके लिए है ये BOND IMMUNISATION. अब BOND IMMUNISATION में what are we going to write, that तीनों का मेरे को ड्यूरेशन मिल गया है। कौन ड्यूरेशन, कौन तीनों? Duration of bond A, duration of bond A, bond B and bond C. A bond का देखो क्या ड्यूरेशन आया है बेटा, हाँ ए बॉन्ड का देखो क्या ड्यूरेशन आ रहा है, इट इज 6.86। ये लोग ने इधर राउंड ऑफ कर दिया है तो अपन भी ले लेते हैं 6.86 इयर्स। बी का ड्यूरेशन कितना आ रहा है जो अपन लोग डायरेक्टली कैलकुलेट कर रहे हैं गाइस, सो बी का ड्यूरेशन आ रहा है 5.84, 5.84 इयर्स, राइट। एंड सी का आ रहा है 4.24 इयर्स। तो ये again I am telling you, आपको duration I am assuming calculate करना आता होगा, नहीं आता है तो मेरे वीडियोस देख लेना वहाँ से। यस लेट्स स्टार्ट। सो ये यहाँ से अपने को अब अपना रियल गेम स्टार्ट करना है। पार्ट 2 ध्यान से पढ़ेंगे। The bond portfolio manager has been asked to keep 45% of the portfolio money in bond A. तो देखो अपने को यहाँ पे दो चीजें फाइंड करनी होती है, एक ड्यूरेशन ऑफ बॉन्ड और दूसरा कितना वेट है। अब मेरे पास तीन बॉन्ड्स है, bond A, bond B, bond C. उसमें से बॉन्ड ए का वेट ऑलरेडी उन्होंने दे दिया है, that is 45%। मतलब कहना है इससे मेरे दो बॉन्ड्स बच गए, bond B and bond C, and उन दोनों का वेट अब कितना बचा, टोटल 100% होता है। उसमें से अगर 45% ए का है तो कहना है इसे जो बचा 55% that is of bond B plus bond C.
Calculate the percentage of amount to be invested in bond B and C that need to be purchased to immunize the portfolio. अब अगर खाली दो ही होते तो एक अगर 45 है तो बाय डिफॉल्ट जो दूसरा बी है उसका 55 होता, सम खत्म हो जाता। बट ये सम भी शाना है, उसने बोला है बी और सी दोनों का आपको अलग-अलग कैलकुलेट करना है, सो नो प्रॉब्लम। अब यहाँ पे what we will do is we will say that given info क्या है, तो पहले गिवन इन्फो लिख दो। गिवन इन्फो में वो लोग ने बोला है that weight of bond A, given info में वो लोग ने दे दिया है वेट ऑफ बॉन्ड ए कितना, 45%। तो सीधी सी बात है weight of bond B plus bond C is equal to हो जाएगा 55%, 100 माइनस 45, 100 माइनस 45। चलो इतना समझ में आ गया सब लोगों को, डन सर। सो ये मेरा 55% का वेट आ गया है बी का एंड सी का। अब मेरे को नेक्स्ट चीज देखनी है। नेक्स्ट मेरे को क्या बोला है कि भाई कितना टोटल ड्यूरेशन कितना है, मेरे को बोला है टोटल ड्यूरेशन है 6 इयर्स, ठीक है। अब मैं ये एक्सप्लेनेशन दूं उसके पहले आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट बताता हूं। मालूम है अपन लोग पोर्टफोलियो रिटर्न कैलकुलेट करते हैं। जब अपन पोर्टफोलियो रिटर्न कैलकुलेट करते हैं ना तो मेरे पास 3 शेयर्स है, ए है, बी है, सी है। ऐसा सोचो कि ए का रिटर्न है 12%, बी का 14%, सी का 10%। फिर अपन लोग मालूम है इधर वेट्स देते हैं। समझो ए का वेट है 40%, बी का वेट है 20% एंड, uh, से, uh, बी का वेट है से 25% एंड सी का वेट है से 35%। फिर अपने को अगर कोई बोले कि पोर्टफोलियो रिटर्न कैलकुलेट करके बताओ तो अपन लोग क्या करते हैं, क्या करते थे अपन लोग, 0.12 इंटू 0.4 भाई that is 4.8 plus B का भी प्लस सी का भी, इससे अपने को मिल जाता था पोर्टफोलियो का रिटर्न। याद आया? ऐसा ही कुछ यहाँ पे है। टोटल ड्यूरेशन अपने को बोला है 6 इयर्स, मतलब 6 साल के अंदर मुझे बॉन्ड से भाई जो पूरा है रिटर्न चाहिए, तो 6 साल का रिटर्न है, उसमें से वो लोग ने ए का क्या दे दिया है, ए का मेरे को ड्यूरेशन भी दे दिया है और ए का वेट भी दे दिया है। ए का वेट is 45% and ए का ड्यूरेशन is 6.86 years. तो कहना इससे जब मैं ये 6.86 करता हूं मल्टीप्लाई बाय 45% तो मेरे पास आ जाता है 3.087 इयर्स। तो 6 साल में से 3.8087 किसके पास गया, ए के पास, मतलब बी प्लस सी के पास। अब कितना इयर्स बचा है, well three, uh, six minus three point zero eight seven, well six minus Six minus three point zero eight seven. So six minus three point zero eight seven कितना होता है? Well it is two point nine one three, two point nine one three years. अब देखो अपने पास दो चीजें आ गई है गाइस, एक B plus C, क्या वेट, B plus C का टोटल वेट कितना है? अगर मैं बोलता हूं इधर तो it is point five five, nothing but fifty five percent. And दूसरा यहां पे मेरे को अभी क्या पता चला है, B plus C का टोटल ड्यूरेशन कितना है। अब देखो इधर ये वाला ड्यूरेशन अपन लोग ने कैसे निकाला, ये वाला ड्यूरेशन अपन लोग ने कैसे निकाला, duration into weight, duration into weight से उससे ए का ड्यूरेशन आया। वैसे ही अपने को पता है बी का ड्यूरेशन क्या होगा, बी का वेट मल्टीप्लाई बाय बी का ड्यूरेशन प्लस सी का वेट मल्टीप्लाई बाय सी का ड्यूरेशन। कहना इसे इन दोनों को ऐड करेंगे तो अपने को मिलता है 2.913। दो मिनट खाली सोच के ये चीज समझ लो and I think you will be clear. भाई बी का वेट कितना है, बोलो बोलो चल चल, बी का वेट कितना है, बी अपन लोग ने अभी बी लिया है, इनटू बी का ड्यूरेशन जो अपने पास अवेलेबल है, that plus सी का वेट इनटू सी का ड्यूरेशन, ये दोनों मिला के 2.913 बनता है ना भाई। इधर मेरा 3.087 क्या बना, ए का ड्यूरेशन इनटू ए का वेट, ये मिला के बना 3.087, बराबर। तो ये जो 2.913 बचा है वो क्या है, बी का ड्यूरेशन इनटू बी का वेट प्लस सी का ड्यूरेशन इनटू सी का वेट, बी का ड्यूरेशन इनटू बी का वेट प्लस सी का ड्यूरेशन इनटू सी का वेट। समझू एवरीबॉडी, हो गया। अब मेरे पास इसी के साथ दो इक्वेशन आ जाते हैं, ध्यान से देखना। पहला इक्वेशन है B plus C is equal to zero point five five. आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, C is equal to zero point five five minus B। ठीक है, मेरे पास दूसरा इक्वेशन आया B का वेट जो मुझे नहीं पता है, which is B into B का ड्यूरेशन। तो मेरे को बताओ B का ड्यूरेशन कितना है अपना, स्टार्टिंग में अपन लोग ने कैलकुलेट कर लिया है 5.84 एंड 4.24, तो five point five point eight four B plus four point two four C is equal to two point nine one three. ये बनता है मेरा इक्वेशन 1, ये बनता है मेरा इक्वेशन 2। अब खाली इसको मैथमेटिकली सॉल्व कर लोगे, you will be able to calculate guys what individually B और सी। भाई साइमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व करना है जैसे अपन लोग यूजुअली बचपन से करते आए हैं।
सर इसकी जगह पे अगर मैं c is equal to 0.55 minus b इधर सब्सटीट्यूट कर दूं तो भी चलेगा। तो आइदर आप ये दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर दो या c is equal to 0.55 minus b कर दो, आपको इंडिविजुअली मिल जाएगा दोनों का आंसर। समझो मैं वैसे करता हूं तो क्या आता है देखो, तो 5.84b प्लस क्या बोला है 4.24, 4.24 c, c क्या है 0.55 minus b, the whole equal to 2.913। समझ गए एवरीबॉडी? डन। 5.84b plus 4.24 into 0.55, 4.24 into 0.55 plus 2.332 minus 4.24b the whole equal to 2.913। बस अब इसको सॉल्व कर लो। 5.84 माइनस 4.24 ये आ गया 1.6b and 2.913 minus 2.332 ये आ गया 0.581। B का वेट आ जाएगा 0.581 divide by 1.6 and that is 36.3%। भाई अगर ये 36.3% है तो C 55 माइनस 36.3 बोलो कितना होता है 55 माइनस 36.3 ये आता है अप्रोक्सीमेटली 18.7%। ये आता है अप्रोक्सीमेटली 18.7%। राउंडिंग ऑफ का थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है। समझ में आया सबको गाइस? इजी था ना? वही तो मैं बोला आपको कि एकदम इजी है। सो बी और सी का भी वेट्स मेरे पास आ गया है। That was the required part of the question कि percentage amount to be invested in B and C it's 36% 18.7%। देख लो आओ, ये देखो, ये देख लो इधर 36 एंड 18.7। Yes done. Okay, अभी इसके साथ चलते हैं अपन लोग third part of the question पे, जो और भी इजी है। देखो इधर आ जाओ। Third part of the question is, after the portfolio has been formulated, an interest rate change in changes increasing the yield to 11%. The new duration of the bond is bond A, bond B, bond C का duration change हो गया है। Is the portfolio still immunized? Why or why not? चलो आओ देख लेते हैं। अब देखो A का ड्यूरेशन दिया है और वेट अपन लोग ने ऑलरेडी कैलकुलेट किया है। ए का ड्यूरेशन है 7.15, ए का ड्यूरेशन है 7.15, ठीक है। फिर बी का भी ड्यूरेशन और सी का भी ड्यूरेशन दिया है, कितना 6.03, 4.27, 6.03, 4.27। अच्छा वेट्स, वेट्स अभी अपन लोग ने कैलकुलेट किया 45%, 36.3%, 18.7%। अब अपने को क्या करना है, करेक्ट ड्यूरेशन इनटू वेट्स।
ड्यूरेशन इनटू वेट्स करने से पोर्टफोलियो ड्यूरेशन आ जाता है, इसीलिए ये एग्जांपल बताया था पहले, पोर्टफोलियो रिटर्न करके थे ना अपन लोग कैलकुलेट रिटर्न इनटू वेट्स, वैसे ही पोर्टफोलियो ड्यूरेशन आ गया अपने पास जो 6 इयर्स से कम होना चाहिए। देखते हैं, आओ। सो, मेरे पास है 7.15 इंटू 0.45 एम प्लस, ये गया 3.2175, फिर मेरे पास है 6.03 इंटू 0.363, ये मेरे पास है एम प्लस, ये हो गया 2.19 प्लस 4.27 इंटू 0.187, ये हो गया मेरे पास 0.80। जब मैं इसको मेमोरी रिकॉल करता हूं ये आता है अप्रोक्सीमेटली 6.21 इयर्स। ओ, तो मुझे चाहिए था 6 तक, बट इट इज 6.21, सो मेरा मैच नहीं हो रहा है। So is the portfolio immunized? Portfolio not immunized. क्यों? क्योंकि इट इज मोर देन 6। समझ में आ गया आपको? Last point of the question and of the concept guys, determine the new percentage of B and C needed to immunize the portfolio. Bond A remaining at 45% of the portfolio. अब सेम ऊपर वाले पार्ट को वापस से सॉल्व करना है, मतलब B plus C is equal to वापस 0.55 एंड यहां पे, uh, duration of B 6.03 multiply by B plus duration of C 4.27 multiply by C the whole equal to जो अभी आपका इधर बचेगा। सो, यहाँ पे अपना, अ, अ, ए का कितना है 7.15 इंटू 45 ना, तो 7.15 इंटू 45 कितना होता है 3.2175, तो 6 माइनस 3.2175 हो गया, तो बचा कितना 6 माइनस 3.2175, बचा कितना, बचा कितना सर 2.7825। अब इसको सॉल्व करना है and you will get your answer for bond immunization कि भाई टोटल बी और सी में कितना वेट्स डालना है। स्टार्ट में अपना यही बात हुआ था, वेट्स ड्यूरेशन का कॉम्बिनेशन है bond immunization, and with this we are done and dusted. Guys कैसा लगा? अच्छा लगा? अब मॉड्यूल का सम आपका डन, बॉन्ड इम्यूनाइजेशन का कॉन्सेप्ट डन, और क्या चाहिए लाइफ में कमेंट करो। और इधर तक पहुंचे हो तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स एंड, uh, कलीग्स या जूनियर्स के साथ जिनको एएफएम में तकलीफ हो रहा है। They can definitely stay subscribed, will always be help. कर लिया, नोटिफाई कर लिया, बेल आइकन क्लिक कर लिया, अस्ता ला विस्ता। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक आप कमेंट में बताओ आपको क्या चाहिए। Keep smiling, thank you so much.